शिक्षा के क्षेत्र में चौंतीस साल बाद एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ। जैसा कि आप सभी को पता है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 अब हमारे सामने, आपके सामने उपस्थित है। और इसमें सबसे पहले हम आपको बता दें कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय रख दिया गया, अर्थात अब यह एजुकेशन मिनिस्ट्री के नाम से जाना जाएगा। क्या हुआ है बदलाव, इसके पहले जो हम वीडियो आपको बनाए थे उसमें हमने यह बताया था कि अब शिक्षक बनना आसान होगा या मुश्किल, लेकिन आज का ये वीडियो है कि अब हमारा पाठ्यक्रम की रूपरेखा क्या होगी, बच्चे जो हैं शुरू से लेकर प्लस टू तक की पढ़ाई का उनका जो तरीका है, उनका जो फॉर्मेट है, वो फॉर्मेट हमारा कैसा होगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का A.N.Teaching के इस यूट्यूब फैमिली में और मैं हूं आदित्य, A.N.Teaching YouTube family की तरफ से। सबसे पहले हमको यह समझना होगा कि ये टेन प्लस टू फॉर्मेट को हटा करके five plus three plus three plus four format रखा गया है। ये फॉर्मेट आखिर है क्या? आपको आसान भाषा में हम आपको बताते चले कि five plus three plus three plus four format का मतलब ये हुआ कि फाइव का मतलब ये हुआ कि पाँच साल तक, अर्थात तीन पाँच साल में तीन साल हमारा प्री प्राइमरी रहेगा और प्री प्राइमरी स्टेज रहेगा, और दो साल जो होगा वह हमारा क्लास वन और क्लास टू के लिए होगा। आगे जो तीन साल है अर्थात फाइव हो गया और उसके बाद थ्री, थ्री का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर थ्री फोर फाइव क्लास रहेगा और उसके बाद फिर से थ्री मतलब कि फाइव सिक्स एट रहेगा और उसके बाद फिर से फोर आता है अर्थात नाइन्थ और टेंथ रहेगा इसका लेवल वन में और लेवल टू में एलेवेंथ और ट्वेल्व रहेगा। अर्थात five plus three plus three plus four का ये जो फॉर्मेट है अब आपके सामने उपस्थित है। आपको हम इसमें बताते चले कि five plus three plus three plus four के जो फॉर्मेट में है ये जीरो से लेकर के ट्वेल्व तक की अर्थात बारहवीं तक की कक्षा की बात की गई है। आपको हम बताते चले कि पहले पाँच वर्ष की पढ़ाई को फाउंडेशन स्टेज के अंतर्गत में रखा जाएगा और फिर पाँच वर्ष की फाउंडेशन स्टेज में जो पहले तीन साल होगा उसको प्री प्राइमरी के अंतर्गत में रखा जाएगा और उसके बाद क्लास वन और क्लास टू रखा जाएगा, उसके बाद थ्री, उसके बाद थ्री प्लस फिर फोर। हम आपको बताते चले कि पांचवी की पढ़ाई मातृभाषा में कराया जाएगा। मातृभाषा पर ज़्यादा जोर देना है, स्थानीय भाषा पर जोर देना है, राज्य भाषा पर जोर देना है। अंग्रेजी में पढ़ाई की अनिवार्यता को हटाया गया है। अंग्रेजी आपके लिए कंपलसरी नहीं होगा, आप चाहे तो पढ़ा सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं पढ़ा सकते। खेल कूद एवं अन्य गतिविधियों पर ध्यान देना होगा। खेल कूद एवं अन्य गतिविधियों पर जोर दिया गया है। जैसा कि आप सभी को पता है कि मोदी सरकार का हमेशा से एक सपना रहा है कि कौशल अर्थात स्किल डेवलपमेंट की बात किया जाए, उस स्किल डेवलपमेंट को भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत में जोड़ा गया है। अर्थात कक्षा छठवीं के बाद ही बच्चों को स्किल डेवलपमेंट पर काम कराया जाएगा। उसको अगर कंप्यूटर कोडिंग वगैरह जितने भी स्किल डेवलपमेंट से संबंधित कार्य हैं वह उस कार्य को कक्षा छठवीं के बाद ही कर सकता है। अगर बच्चों में रुचि है तो उस स्किल डेवलपमेंट वाले कार्य को अपने आगे बढ़ा सकता है। उसके साथ साथ उसको एक क्लास इंटर्नशिप की व्यवस्था किया गया है। अगर आप किसी काम में, किसी कार्य में अगर आपका रुचि है तो उसके लिए एक अलग से इंटर्नशिप की भी व्यवस्था किया गया। उसके बाद हम लोग आते हैं क्लास सिक्स और एट को मिडिल स्टेज माना गया है और नाइन्थ से ट्वेल्थ तक को लास्ट स्टेज माना गया है। आपको पहले बताते चले कि पीछे जो हमारे अभी तक जो पढ़ाई होता था वो टेंथ तक सामान्यतः सबका एक जैसा होता था। प्लस टू में हम लोग अपना अपना स्ट्रीम को चेंज करते थे। जैसे अगर किसी को साइंस फैकल्टी में जाना है तो किसी को आर्ट्स फैकल्टी में जाना है, लेकिन अब वो ऐसा नहीं होगा। मतलब कि अगर आप साइंस ले रहे हैं तो साइंस के साथ में अगर आपको मन है कि हम आर्ट्स का भी कोई सब्जेक्ट पढ़े तो आप ले सकते हैं। अगर आप आर्ट्स ले रहे हैं, अगर आपको मन है कि हम आर्ट्स के साथ मैथ भी पढ़े तो भी आप ले सकते हैं। ये फॉर्मेट को भी चेंज किया गया है। नौवीं से बारहवीं तक का जो भी पढ़ाई होगा वो सारे सेमेस्टर सिस्टम के अंतर्गत में होगा, अर्थात हर एक छः माह पर आपका परीक्षा लिया जाएगा। अर्थात उसी छः छः माह पर परीक्षा लेकर के पूरे एक साल का फिर से आपका जो है रिजल्ट तैयार किया जाएगा। देखा जाएगा कि पिछले सेमेस्टर में आपका क्या स्थिति एवं परिस्थिति था। रिपोर्ट कार्ड तैयार किया जाएगा। रिपोर्ट कार्ड 360 डिग्री का नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि उस रिपोर्ट कार्ड में केवल आपके पढ़ाई की बात नहीं दर्शाया जाएगा, केवल ये नहीं कि हाँ आपने कितना नंबर लाया, बल्कि उसमें अन्य एक्टिविटी जो अदर्स एक्टिविटीज होता था वो सारे चीज़ को इसमें सम्मिलित किया जाएगा। यहाँ तक कि आपके दोस्त, आपके समाज, आपके पिता, आपके माता, आपके पेरेंट्स और आपके अध्यापक के फीडबैक की जरूरत होगी और उस फीडबैक एवं पृष्ठपोषण के आधार पर आपका रिपोर्ट कार्ड तैयार किया जाएगा। कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए अगर आप उच्च शिक्षण संस्थान में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए एक टेस्ट होगा जिसको हम लोग बोलेंगे कॉमन एप्टीट्यूड टेस्ट, जिसको हम सीएटी के नाम से जानेंगे। अगर आपका टेन प्लस टू में अच्छा मार्क्स नहीं आया है तो आप इस एंट्रेंस टेस्ट को दे करके अच्छे उच्च शिक्षण संस्थानों में एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि इस कॉमन टेस्ट में आप जब एग्जाम देंगे तो आपका अगर इसमें नंबर बेहतर आया तो आपको टेन प्लस टू के जो मार्क्स होते हैं उसमें इस चीज को जोड़ करके और कहीं ना कहीं आपको वरीयता दिया जाएगा। विज्ञान और गणित पर अधिक जोर दिया गया है इस एजुकेशन सिस्टम के अंतर्गत में। फॉरेन लैंग्वेज का भी कोर्स इसमें होगा, स्कूल में शुरू होंगे फॉरेन लैंग्वेज। अगर आप स्पेनिश, जर्मनी, चाइनीज वगैरह सीखना चाहते हैं तो उसके लिए भी व्यवस्था किया जाएगा, फॉरेन लैंग्वेज भी सीखा जाएगा। पूरे देश में एनसीईआरटी जो है पूरे देश में नोडल एजेंसी होगा। सारे देश का पाठ्यक्रम एक जैसा होगा, कोई भी राज्य अपने अपने हिसाब से पाठ्यक्रम को नहीं रख सकता है, क्योंकि सारे केंद्र सरकार इसको नोडल एजेंसी जो है वो एनसीईआरटी को दे रही है पाठ्यक्रम के क्षेत्र में। अर्थात अगर पूरे शिक्षा व्यवस्था का, पूरे जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का हम विश्लेषण किए तो हमें ये पता चला कि कहीं ना कहीं अभी जो शिक्षा व्यवस्था आया है, अभी जो एजुकेशन सिस्टम आया है, एजुकेशन पॉलिसी आया है, उसमें यह इस बात पर जोर दिया गया है कि अगर बच्चों में किसी तरह का स्किल है तो शुरू से उसको बढ़ावा दिया जाए। सरकारी कामों की ओर ज़्यादा फोकस नहीं करना है, सरकारी नौकरी की तरफ ज़्यादा फोकस नहीं करना है, अपने स्किल को देखना है, अपने कौशल को देखना है। अगर आप में कौशल है, अगर आप में रुचि है, अगर आप उस काम को करने के लिए एक पैशन रखते हैं, अपने आप में एक पागलपन है, एक क्रेजी है आपकी, उस काम को हम करेंगे, तो उसका बढ़ावा नए शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत में दिया गया, दिया जाएगा। हम आपको बताते चले कि जो विश्लेषण करने के बाद हमें जो लगा वह हम आपके सामने प्रस्तुत किए, लेकिन आप बताइए हमारे कमेंट बॉक्स में कि क्या यह पाठ्यक्रम सही है। जो टेन प्लस टू का पाठ्यक्रम जो पैटर्न था, अब उसको five plus three plus three plus four में रखा गया है और इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत में, इस फॉर्मेट के अंतर्गत में जो भी बातें कही गई है, क्या यह बच्चों के लिए लाभदायक होगा? इसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में आप अपना विचार जरूर प्रस्तुत करें, क्योंकि आप एक बुद्धिजीवी वर्ग है और इस समाज के निर्माता जो बच्चे हैं, हमारे छोटे-छोटे जो बच्चे हैं, उनके निर्माता आप हैं, आप एक शिक्षक हैं, तो आपका विचार हमारे लिए सर्वोपरि है। आप अपना विचार हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। मिलते हैं आपको फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।